हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल आइस एवरिवेर दोस्तों दीवेले के बाद न्यूवेर के दिन तन की देवी अपने भक्तों को आर्सिवाद देने के लिए धर्ति का चकर लगाती है यसे में उनका सागत करने के लिए लोग विशेस रूप से घर की सापसपाई करने के साथ गल को फुलो, दीयो, रंगोली और तोरण के साथ सजाते है इसमें खास बात करें तोरण की तो इसे घर के मुख्षे द्वार और खिर्कियों पर लगया जाता है और वास्तु के अनुसार किसी सूप अउसर और खास तोर पर न्यूवर के दिन लगाना सूप माना जाता है दोस्तो तोरण लगाने के पीछे घर्णानिक और धार्मिक दोनों कारण होते है लेकिन इनके बारे में नहीं जानते हो ना तो कोई बात नहीं आज की ये वीडियो देखते रही है आज की ये वीडियो में आपको इसी टोपिक पर बात करूँगा लेकिन दोस्तो शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरी चनल सब्सक्राइब नहीं किये सब्सक्राइब कर दीजिये और बाज में दिएगे बेरेकंब सुझेशने मेरे आने वाली टेकनिकल एंद नॉन टेकनिकल वीडियो का इनोटपी के सम्ना जल्दी से मिलें युजिये और चिंजिशन लोगों में गेट पर लगाने से दोई लेक्समा प्रसंद होती है सुपता का प्रतिक माने जाने वाले तोरण को घर पर किसी सुभाउसर पर लगया जाता है इसे खास तोर पर बच्चे के जन्मा साधी गुरूप रवेस मेमानों का स्वागत न्यू यार या कोई विशेश पुजा प स्थापी दोता है और उनके साथ में कारोबार नोक्री से जुड़े परिशनिया का अंतों कर जीवन में हर कारियों में सफलता मिलती है और दोस्तों तोरण को घेंदे के फूल आम के पतों से तयार किया जाता है तो चलो अब बात कर लेते हैं कि उनके पीछे धर्मिक और व जीवावज़ुद भी गेंदे को इन सब में सुभ माना गया है दोस्तों संस्कूठ भासा में इसे सूल पुष्व का जाता है इसे सूत्त का प्रतिक माना जाने के कारण देवी देटाओं के पुझा में उसका इस्तिमाल किया जाता है उनके साथ ही इसका सब्ण के शंट कउरण सांट होता है इसकी खुसबू से मन संट हो dalता हुँ और तनव कम होने में मदद मिलती है। साथी केंशर जैसे गंपिर विम्हारी होने कैंखत्र कम हो जता है जेंदे में अंटी इसे कलस नारियल रखने से पहले रखा जाता है और माना जाता है कि आमकी पतिया भगवन के आंग और नारियल उनके सीर को दर्शाता है। आमके पतिया से तयार तोरण को घर पर लगाने से नकरत्म गुर्जा से करत्म कुर्जा में बदल जाती है। अगर वैडिनानिक महदों की बात करें तो इसमें एंटिसेप्टिक गुन होने से तयार तोरण घर पर लगाना सियाद के लिए अच्छा होता है। और दोस्तों आमकी पतिया कारबन डायोकसाट को अच्छे से आउस्वसित करने के काम करती है। इससे में रहने के लिए सही और सुधातारण मिलता है। लेकिन दोस्तों आथ के समय में लोग अलग-अलग तरीके के तोरण लगाने लगे है। वो लोग अलग तरीके से घर को डेकरोड करने के लिए मोतियों, आटीविस्यों पतों, रंगवी-रंगी फूलों से बने तोरण का इस्तिमाल करते है। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो देखकर आपको पता चल गया हो गया कि गेंदे के पतों के तोरण और हमके पता के तोरण सुब दिन पर क्यों लगा जाते है। दोस्तों अगर आपको मेरे ये वीडियो की इंपरमेस्टन अच्छी लगी है यूस्फुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें और सेयर करना मत भूले जिसे दुस्तों को भी ये बत पता चले तो आज के लिए इतना है अगले वीडियो के साथ मिलते है तो अब तक क्लिए क्लिस्टन अगर आक कर दोदा चाहिए आज कि एगले जा कर दोस्तों के साथ मिलते हैं इुने स्टनों काराओे मैं अजय से येक टम फिर कि में आपकशल लगज़ी ओिसी है घैट